जय हिंद स्टूडेंट्स। इतिहास आठवीं कक्षा के सिलेबस पर आधारित वीडियोस का यह अठारहवां वीडियो है और पाठ क्रमांक दो यानी कि व्यापार से साम्राज्य तक का यह दसवां वीडियो है। ठीक है स्टूडेंट्स, इस वीडियो के माध्यम से हम यह जानने का प्रयास करेंगे कि अंग्रेजों के द्वारा बंगाल को फतह करना और मैसूर राज्य को, जी हाँ, दक्षिण भारत का राज्य जो मैसूर है, उसको परास्त करने के अपने प्रयास के क्रम में अंग्रेजों को भारत में और कौन-कौन सी चुनौतियों का सामना करना पड़ा था। ठीक है स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, आपने सत्रह सौ सत्तावन की प्लासी की लड़ाई और सन सत्रह सौ चौंसठ की बक्सर की लड़ाई के बारे में जाना। ठीक है, इन दोनों के बारे में मैं विस्तार से चर्चा कर चुका हूं। सत्रह सौ सत्तावन की प्लासी की लड़ाई जिसमें सिराजुद्दौला की हार होती है, और सत्रह सौ चौंसठ की बक्सर की लड़ाई है ना, जिसमें तीन शक्तियों की हार होती है, अवध के नवाब की, मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय की और बंगाल के ही जो अपदस्थ नवाब थे मीर कासिम की। ठीक है स्टूडेंट्स, लेकिन इतिहास की एक भयंकर तक मतलब एक भयंकर लड़ाई जो सत्रह सौ इकसठ में हुई थी स्टूडेंट्स, है ना। देखिए सत्रह सौ सत्तावन और सत्रह सौ चौसठ के बीच ये पीरियड आता है सत्रह सौ इकसठ, है ना। इस लड़ाई को हम लोग नजरअंदाज नहीं कर सकते स्टूडेंट्स। और ये जो लड़ाई थी वो इतिहास में पानीपत की तीसरी लड़ाई के रूप में जानी जाती है। तो ठीक है स्टूडेंट्स, तो आप समझ गए होंगे कि मैं आज आप लोगों को मराठा साम्राज्य के बारे में बताना चाहता हूं। और मराठा साम्राज्य को बताने के क्रम में मैं आपको बता दूं कि मराठों की जो शक्ति है उससे अंग्रेज काफी चिंतित थे। और एक बात जान लीजिए कि भारत में अंग्रेज यदि किसी से डरते थे तो वो मराठे थे। तो इन मराठों का इतिहास कुछ संक्षिप्त रूप में हम लोग आज जानने का प्रयास करेंगे। और सत्रह सौ इकसठ का पानीपत का जो तीसरा युद्ध है वो भी हम लोग जानने का प्रयास करेंगे।
और इसको हम लोग बाद में अंग्रेजों और मराठों के बीच जो संघर्ष होता है उससे भी जोड़ने का प्रयास करेंगे। तो स्टूडेंट्स, यदि हम लोग सिर्फ मराठों और अंग्रेजों के संघर्ष को ही जोड़ें और मराठों के पूर्व इतिहास के बारे में आपको कुछ न बताएं तो यह युक्ति संगत नहीं होगा। तो मराठों का कुछ इतिहास आप लोगों को बताना जरूरी है, उसको आप जानिए, तब आप मराठों और अंग्रेजों के संघर्ष को आप बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं मराठा साम्राज्य है ना, मराठा साम्राज्य, मराठों का इतिहास एक लंबे संघर्ष, मराठों का इतिहास एक लंबे संघर्ष, बलिदान और विजय के साथ ही साथ भारत के इतिहास के सबसे विनाशकारी युद्ध पानीपत के तीसरे युद्ध 1761 से भी जुड़ा है। तो इसमें कई बातें लिखी हुई है स्टूडेंट्स। एक तो यह यह कि मराठों का जो इतिहास है वो संघर्ष का इतिहास है, मराठों का जो इतिहास है वो बलिदान का इतिहास है, मराठों का जो इतिहास है वो विजय का इतिहास है। और इसमें ये भी पता चलता है कि मराठों को इसके लिए बहुत कुछ खोना भी पड़ा था स्टूडेंट्स। और खोना ये पड़ा था कि लगभग पचास हजार मराठा सैनिक जो है पानीपत की तीसरी लड़ाई में मारे गए थे। तो किसी भी किसी भी युद्ध में इतने सारे सैनिकों का एक साथ मारा जाना ये एक बहुत बड़ी बात होती है स्टूडेंट्स। तो आपको इसके बारे में ज़रूर जानना चाहिए, ठीक है स्टूडेंट्स। आप स्क्रीन पे फोकस कीजिए, देखिए मराठा शक्ति 1645 से 1818 तक साहस और पराक्रम की अनेक महान घटनाओं से जुड़ी है। देखिए स्टूडेंट्स, इसका मतलब ये हुआ कि मराठा जो शक्ति है, मराठा जो पावर है, उसकी शुरुआत जो है 1645 में हुई है और सन 1818 में अंग्रेजों के द्वारा परास्त होने के बाद, या कहना होगा कि मराठा जो राज्य है उसका ब्रिटिश राज्य में विलय हो जाने के बाद 1818 में इसका इतिहास जो है वो समाप्त होता है, यानी कि मराठा साम्राज्य का। अब आगे देखिए, मराठा साम्राज्य की नींव छत्रपति शिवाजी महाराज ने 1645 में डाली। अपने सबसे गौरवशाली दिनों में यह साम्राज्य लगभग 28 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला था।
तो स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि आज का जो भारत भूमि है उसका कुल क्षेत्रफल है 32 लाख स्क्वायर किलोमीटर के आसपास, है ना, और उससे मात्र थोड़ा ही कम, है ना, 28 और 4 होता है 32, तो लगभग 28 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में जो है मराठा साम्राज्य का विस्तार था। तो आप सोच सकते हैं कि एक और मुगल सल्तनत, है ना, जो अपने पूरे पराक्रम पर था, तो उसको जब मुगल साम्राज्य का जब पतन होने लगा या उसके पतन होने के कुछ पहले से ही मराठा पावर इतना महत्वपूर्ण हो गया कि एक समय ऐसा आया कि मराठा पावर जो है भारत के 28 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में ये फैल चुका था। ठीक है स्टूडेंट्स, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है उस जमाने में, है ना। स्टूडेंट्स, आप निश्चय ही यह जानना चाहेंगे कि मराठा पावर जब अपने पूरे पराक्रम पर था तो उस समय वो शासन कहाँ से चलाते थे। तो स्टूडेंट्स, मैं बता दूं कि मराठा साम्राज्य की जो राजधानियां हैं वैसे तो कई जगह पर रही है, लेकिन उसका जो मूल स्थान था वो रायगढ़ है, है ना। और आप भारत के मानचित्र में रायगढ़ जिले को आप देख सकते हैं, रायगढ़ कहाँ पे है। रायगढ़ जो है आज का जो मुंबई यानी बम्बई है उससे लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर से दो किलो दो सौ किलोमीटर दक्षिण में, है ना, अरब सागर के तट पे एक जिला है जिसको हम लोग कहते हैं रायगढ़। ठीक है, एक समय ऐसा भी आया जब मराठों को अपनी राजधानी जो है जिंजी ले जानी पड़ी थी, है ना। जिंजी, जिंजी कहाँ पे है? ये तमिलनाडु में है, जो कि चेन्नई से लगभग 160 किलोमीटर दूर है। इसके बाद स्टूडेंट्स, मराठों की राजधानी सतारा भी रही है, सतारा, है ना, जो कि महाराष्ट्र में है और ये रायगढ़ से दक्षिण पूर्व की ओर है। ठीक है, और आप पुणे का नाम तो जानते ही हैं स्टूडेंट्स, ये पुणे कहाँ पे है? ये भी रायगढ़ से पूर्व दिशा की ओर है। ठीक है, तो आगे देखिए स्टूडेंट्स, मराठा राज्य का निर्माण एक क्रांतिकारी घटना है। क्रांतिकारी घटना स्टूडेंट्स इसलिए है कि एक और जहां मुगलों का शासन पूरे भारत में फैल चुका था, वहां ये कल्पना करना ही मुश्किल था कि कोई और शासन जो है उसका फैलाव इतने बड़े क्षेत्र पर हो पाएगा। तो ये संघर्ष की कहानी है स्टूडेंट्स।
और आगे देखिए, शिवाजी महाराज की मराठा, शिवाजी महाराज को मराठा साम्राज्य का संस्थापक कहा जाता है। ठीक है, ये बात तो सभी जानते हैं, है ना, क्योंकि शिवाजी महाराज के प्रयास से ही मराठा साम्राज्य का जो है वो शुरुआत भी हुआ और उसका प्रसार भी हुआ। ठीक है स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि मराठा साम्राज्य का जो कुल टाइम फ्रेम जो है वो लगभग 200 साल का है। तो इन 200 वर्षों में जो सबसे महत्वपूर्ण जो घटना है वो है पानीपत का तीसरा युद्ध, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, है ना। ये जो घटना है वो 14 जनवरी 1761 की है। तो आज मेरा फोकस मूल रूप से इसी पे होगा। ठीक है, तो इसमें आप देखिए, इसमें जो है वो स्थान जहां पे कि ये लड़ाई हुई थी वो पानीपत, आज का जो हरियाणा राज्य है वो लगभग दिल्ली से लगभग डेढ़ पौने दो सौ किलोमीटर उत्तर दिशा में वो स्थान है। ठीक है, नक्शा में आप पानीपत को ढूंढ सकते हैं। और इसमें जो है इस युद्ध के जो दो पक्ष थे उसके बारे में आपको जानना बहुत जरूरी है। एक पक्ष तो मराठा साम्राज्य था और जिसका नेतृत्व कर रहे थे सदाशिव राव भाऊ और विश्वास राव, है ना, और उन्हीं के पक्ष से लड़ाई कर रहे थे इब्राहीम खान गार्दी, है ना। और जो दूसरा पक्ष था स्टूडेंट्स, उसमें एक अफगान शासक थे जिनका नाम है अहमद शाह अब्दाली, है ना, अहमद शाह अब्दाली, है ना, इनको अहमद शाह दुर्रानी भी बोला जाता है। ठीक है, और दूसरा अवध के नवाब शुजा उद्दौला, है ना, और तीसरा रोहिल्ला सरदार थे इसमें, रूहेलखंड के। तो आज मैं आपको ये भी बताने का प्रयास करूंगा स्टूडेंट्स कि अवध कहाँ पे है, अवध क्या चीज है, है ना, और रूहेलखंड क्या है। स्टूडेंट्स देखिए, जब आज, आज के जो भारत के जो विभिन्न राज्य हैं, है ना, आज भारत में स्टूडेंट्स 28 राज्य हैं। इन 28 राज्यों में आप अवध ढूंढिएगा तो नहीं मिलेगा, रूहेलखंड ढूंढिए, ढूंढिएगा तो नहीं मिलेगा। लेकिन ये ऐतिहासिक स्थान है और इनका अस्तित्व था। ये दोनों ही क्षेत्र जो हैं आज वर्तमान जो उत्तर प्रदेश राज्य है उसके अंतर्गत ये है। तो स्टूडेंट्स आप समझ गए होंगे कि पानीपत की लड़ाई जो है वो एक और तीन लोग थे, एक अहमद शाह अब्दाली, शुजा उद्दौला और रोहिल्ला सरदार थे इसमें, है ना। जो रोहिल्ला कौन है स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि ये अफगानी लोग हैं, है ना। ये भारत का जो भारत की जो राजधानी है दिल्ली, है ना, दिल्ली से उत्तर पूर्व की ओर, है ना, दिल्ली से उत्तर पूर्व की ओर गंगा का जो उत्तरी दोआब क्षेत्र जिसको कहा जाता है, है ना, जहां पे कि बदायूं वगैरह है, है ना, शाहजहांपुर है, बुलंदशहर है, है ना, पीलीभीत है, ये सब जो क्षेत्र है उसको हम लोग कहते हैं रूहेलखंड। तो वहां पे चूंकि आप जानते हैं कि ग्यारह सौ इक्यानवे बानवे में जो तराइन का युद्ध हुआ उसके बाद से ही भारत में जो है विदेशी विदेशियों का लगातार आवागमन शुरू हो गया था, है ना। अफगानी तो लगातार भारत में आ रहे थे और वो ज़्यादा से ज़्यादा बस कहाँ रहे थे, जिसको आज हम लोग रूहेलखंड कह सकते हैं, है ना, उस क्षेत्र में, है ना। तो इसके बारे में मैं विस्तार से आपको बताऊंगा। अभी आप वर्तमान में सिर्फ पक्ष जान लीजिए कि दोनों पक्ष कौन कौन है। एक मराठा पक्ष है और दूसरा अहमद शाह अब्दाली का पक्ष है, जिसके साथी थे शुजा उद्दौला यानी अवध के नवाब, और दूसरा रूहेलखंड के अफगानी रोहेला। ठीक है स्टूडेंट्स, गूगल पे जो तस्वीरें उपलब्ध है उसे मैं कुछ दिखाने का प्रयास करता हूं आपको, है ना। तो ये जो आपके समक्ष जो तस्वीर है ये शिवाजी की तस्वीर है, है ना, ये छत्रपति शिवाजी महाराज की तस्वीर है। ठीक है स्टूडेंट्स, इन्हीं के द्वारा मराठा साम्राज्य का जो है नींव डाली गई थी, यानी कि फाउंडेशन इन्हीं के द्वारा शुरू हुआ था मराठा साम्राज्य का। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आपके समक्ष जो भारत का नक्शा है, है ना, इसको आप ध्यान से देखने की कोशिश कीजिए। इसमें देखिए लिखा हुआ है high tide of the Maratha empire July 1759। Students, मैं आपको बता दूं कि 1761 में 14 जनवरी 1761 को जो पानीपत का युद्ध हुआ था उससे लगभग डेढ़ साल पहले की बात है स्टूडेंट्स। अब आप देख सकते हैं कि भारत के नक्शे में मराठाओं का जो है विस्तार कितने बड़े क्षेत्र में था, है ना। आप उत्तर में देखिए जो पंजाब है, है ना, वो पंजाब सिर्फ भारत वाला पंजाब नहीं, जो आज पाकिस्तानी क्षेत्र में पंजाब है वहां तक, है ना, आप पेशावर तक देख लीजिए, लगभग सिंध का कुछ हिस्सा इसमें है, राजपुताना का हिस्सा है, गुजरात है, है ना, महाराष्ट्र तो है ही, है ना, इधर आपको उड़ीसा, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश के कई हिस्से, दिल्ली, ये समूचा का समूचा एरिया जो है स्टूडेंट्स ये मराठा साम्राज्य के अंतर्गत था। ठीक है स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स अब आप इस और एक नक्शे को आप देख सकते हैं। इस नक्शे को देख करके भी आपको पता चल सकता है कि भारत के कितने बड़े भूभाग पर मराठाओं का नियंत्रण हो चुका था, है ना।
अब स्टूडेंट्स देखिए, हमारे समक्ष जो स्क्रीन पे जो मानचित्र है उस मानचित्र को आप ध्यान से देखने का प्रयास कीजिए, ठीक है। ये इस पे आप देखिए, ध्यान से आप देखेंगे तो इस पे उत्तर प्रदेश को मुख्यतः फोकस किया गया है। किसको फोकस किया गया है? उत्तर प्रदेश को, है ना। आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश जो रेड कलर में, लाल कलर में दिखाया गया, उसके ऊपर, है ना, दो क्षेत्र दिखाए गए हैं। एक है नेपाल, नेपाल तो स्वतंत्र देश पहले भी था और आज भी है, है ना। और दूसरी ओर देखिए उत्तराखंड आपको दिखाई देगा, ठीक है स्टूडेंट्स, जिसकी राजधानी है देहरादून, है ना। तो ये जो उत्तराखंड है, उत्तराखंड अभी हाल तक जो है वो सन 2000 तक वो, वो भी उत्तर प्रदेश का ही हिस्सा था, ठीक है स्टूडेंट्स। उत्तर प्रदेश के पश्चिम में आप देखिए एक छोटे से बिंदु के रूप में दिखाया गया, वहां दिल्ली है, ठीक है, और वहीं पे हरियाणा भी है, दिल्ली और हरियाणा, ठीक है स्टूडेंट्स। और देखिए दक्षिण की ओर, है ना, दक्षिण की ओर मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, है ना, और पूरब की ओर देखिए बिहार है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स मैं आपको बताना चाहूंगा, अभी ये मानचित्र दिखाने का प्रयास मैं इसलिए किया हूं कि आप उत्तर प्रदेश तो जानते हैं, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली, उत्तराखंड तो आप जानते हैं, लेकिन आप क्या नहीं जानते हैं, आप अवध नहीं जानते हैं। आपको अवध का पता नहीं है, आपको रूहेलखंड का पता नहीं है। तो जब तक आप ये नहीं जानिएगा कि रूहेलखंड कहाँ है, अवध कहाँ है, तब तक आप पानीपत की तीसरी लड़ाई को तरीके से नहीं जान पाएंगे स्टूडेंट्स। और एक बात आप याद रखिए कि सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी की लड़ाई होती है, बंगाल का जो क्षेत्र है वो अंग्रेजों के अधीन चला जाता है, ठीक है। और उसके ठीक सात साल बाद सत्रह सौ चौसठ में बक्सर की लड़ाई होती है और लगभग लगभग जो है अवध पर भी अंग्रेजों का नियंत्रण होता है। इलाहाबाद की संधि होती है, बनारस की संधि होती है, ये बातें मैं आपको बता चुका हूं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस बीच में सत्रह सौ इकसठ में इतना बड़ा युद्ध कैसे हो जाता है और उसमें अंग्रेजों की कोई भूमिका नहीं होती है स्टूडेंट्स। सत्रह सौ सत्तावन जो प्लासी की लड़ाई है जो बंगाल में, उसके चार साल बाद स्टूडेंट्स वो दिल्ली के जस्ट बगल में पानीपत में एक इतना बड़ा युद्ध होता है और उसमें अंग्रेजों की कोई भूमिका नहीं होती है। तो अंग्रेज क्या चाहते थे कि उनकी कोई भूमिका नहीं थी? वास्तव में स्टूडेंट्स अंग्रेज जो हैं वो डरते थे मराठों से, और वो भी चाहते थे कि मराठे जो हैं नष्ट हो जाएं तो भारत में उनका काम आसान हो जाए और भारत पर उनका नियंत्रण आसान हो जाए। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मैं अभी बताने का प्रयास करता हूं अवध कहाँ पे है, उसको अभी आप देखेंगे और समझेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स पहले मैं आपको कोशिश करता हूं बताने का कि अवध कहाँ पे था, है ना, कहाँ पे था या आज भी अवध क्षेत्र है स्टूडेंट्स, था की बात नहीं है, है ना। तो यूपी के नक्शे में, उत्तर प्रदेश के नक्शे में ये जो क्षेत्र है स्टूडेंट्स, ये ये जो देख रहे हैं, है ना, ये जो लकीर मैं खींच रहा हूं ये क्षेत्र, ठीक है, यहां से लेकर आपको ये क्षेत्र, इतना बड़ा जो क्षेत्र बनता है, है ना, ये जो बीच का जो क्षेत्र है, है ना, ये क्षेत्र कहलाता है अवध। ये क्षेत्र क्या कहलाता है? ये अवध कहलाता है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स मैं बता दूं कि इसमें लखनऊ भी आएगा, है ना। आपने अमेठी का नाम सुना होगा, है ना, अमेठी जहां से राजीव गांधी जी जो हैं वो चुनाव लड़ते हैं, है ना, वो जगह। इसमें रायबरेली पड़ेगा, है ना। और भी कुछ नाम है स्टूडेंट्स, जैसे कि कानपुर तो आप जानते ही हैं, इलाहाबाद जानते हैं, अयोध्या जानते हैं जहां राम जन्मभूमि है ना, बाबरी मस्जिद वाला मामला है, है ना। उसके बाद कुछ और क्षेत्र हैं जिनका नाम आपने नहीं सुना होगा, लेकिन मैं बता देता हूं कि उसमें बहराइच आता है, बाराबंकी आता है, उन्नाव आता है, फतेहपुर आता है, है ना, फैजाबाद तो वही हो गया अयोध्या, है ना। उसके बाद लखीमपुर आता है, हरदोई आता है। तो स्टूडेंट्स ये जो ये जो क्षेत्र हुआ, ये समूचा जो क्षेत्र मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो क्षेत्र जो है ये कोई छोटा मोटा क्षेत्र नहीं है स्टूडेंट्स, ये लगभग लगभग जो है बासठ हजार स्क्वायर किलोमीटर, मतलब लगभग लगभग झारखंड राज्य के बराबर या उससे थोड़ा सा छोटा, इसको हम लोग अवध बोलते थे। ठीक है, ये अवध क्षेत्र है। ठीक है, अब स्टूडेंट्स इसी नक्शे में मैं बता दूं कि रूहेलखंड किस क्षेत्र को बोलते हैं, है ना। भारत के नक्शे में रूहेलखंड कहाँ पे है, तो आपको पता है कि गंगा जो नदी है वो हिमालय से निकल करके उत्तराखंड हरिद्वार होते हुए इस तरह से वो उत्तर प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों से होते हुए इस तरह से बहती हुई आती है, है ना। यहाँ पे कानपुर है ना, यहाँ पे, और इस तरह से ये इलाहाबाद होते हुए ये आगे बढ़ती है, है ना। इधर बलिया होते हुए ये बिहार के पटना होते हुए इधर भागलपुर की ओर चली जाती है और झारखंड के साहेबगंज होते हुए आगे बांग्लादेश या बंगाल बांग्लादेश की ओर चली जाती है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये जो आप देख रहे हैं गंगा नदी, है ना, गंगा का जो उत्तरी दोआब क्षेत्र है, यानी ये वाला क्षेत्र स्टूडेंट्स, ठीक है, ये जो क्षेत्र आप देख रहे हैं इसमें थोड़ा सा कुछ क्षेत्र उत्तराखंड का भी शामिल है। तो ये लगभग लगभग पच्चीस हजार स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है। इसको, इस एरिया को हम लोग कहते हैं, ये जो एरिया है इसको हम लोग कहते हैं रूहेलखंड। क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? रूहेलखंड, है ना। यहाँ पे ज़्यादातर जो है अफगानिस्तान से आए हुए जो पठान लोग हैं, है ना, जिसको हम लोग रूहेला बोलते हैं, ये लोग। तो स्टूडेंट्स जान लीजिए कि ये जो रूहेलखंड वाले रूहेला और ये जो अवध के नवाब थे वो, इन दोनों ने जो है एक विदेशी आक्रांता का साथ दिया था स्टूडेंट्स, है ना। इन दोनों ने किसका साथ दिया था? अहमद शाह अब्दाली या अहमद शाह दुर्रानी का साथ दिया था। किसमें? सत्रह सौ। स्टूडेंट्स, मैं यह बताना चाहूँगा कि वीडियो का आकार बड़ा होने की स्थिति में इसकी लंबाई कुछ अधिक हो रही है, इसलिए जो वीडियो क्रमांक 18 है उसे मैं दो पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट कर दे रहा हूँ, दो पार्ट में बांट दे रहा हूँ। वीडियो क्रमांक 18 का एक और 18 का दो। तो यहाँ पे वीडियो क्रमांक 18 का एक जो है समाप्त होता है और उसके बाद एक और वीडियो आप देखेंगे जो वीडियो क्रमांक 18 का ही एक और पार्ट होगा, जिसको आप वीडियो क्रमांक 18 का दो कहेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, जय हिंद स्टूडेंट्स।